Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। Dilli Ke Lazeez Khane में हम आपका बहुत बहुत ज़्यादा वेलकम करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Potato Bites की Recipe. आज हम आपके लिए आलू के बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी स्नैक्स बनाएंगे। और प्लीज़ दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये देखें दोस्तों, ये हमने तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं बॉईल किए हुए। और चलें अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो आलू को हमने ग्रेटर से ग्रेट करना है। तो आलू का जो बड़ा वाला होल होता है ग्रेटर का, आप उसमें सारे आलू को अच्छे से ग्रेट कर लीजिएगा। ये देखें, ये हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है आलू को, आप देख सकते हैं। और अब हम एक पैन ले लेंगे और इसके अंदर हम टू टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे। ये मैं रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी डाल सकते हैं। और अब हम देखें इसके अंदर वन टेबल स्पून ये गार्लिक डालेंगे, चॉप हुई हुई बारीक। तो गार्लिक आप इसके अंदर हल्के हल्के सोटे कर लीजिएगा कुछ सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं करना, बस कुछ सेकंड के लिए हम इसके अंदर थोड़ा सा इसका फ्राई कर लेंगे इसको। ये देखिए, आप देख सकते हैं थोड़ा कलर चेंज हो गया है। और अब हम इसके अंदर वन टीस्पून ये चिली फ्लेक्स डाल देंगे और कुछ सेकंड इसको भी मिक्स करेंगे इसके साथ। और अब हम आधा कप इसके अंदर पानी डालेंगे। तो ये देखिए, ये आधा कप है, एक छोटे बाउल के अंदर आधा कप पानी आ गया है, ये इसके अंदर डाल लिया है। और जब पानी के अंदर बॉयल आएगा तो हम इसके अंदर आधा कप ये चावल का आटा डाल देंगे। तो जितना पानी लेना है आपने उतना ही चावल का आटा लेना है और इसको इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। पानी को चावल के आटे के साथ अच्छे से हमने एब्जॉर्ब करना है, बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लीजिएगा आप इसको। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप बासमती जो राइस होते हैं उसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर बिल्कुल पाउडर बना लीजिएगा आटे की तरह, और वो डाल सकते हैं आप। ये देखें, ये हमने इसको अच्छे से इसके अंदर मिला लिया है और ये हमारा तैयार है। अब हम इसे एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये मिक्सचर को हम बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर देते हैं। बहुत ही जल्दी ये स्नैक्स बन जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए, ग्रेट हुए हुए जो आलू हैं वो हम इसके अंदर डालेंगे। और अब हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। सॉल्ट आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट डाल दीजिएगा जायके के मुताबिक।
ये देखिए दोस्तों, इसके अंदर मैं quarter teaspoon black pepper powder डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल दीजिएगा, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं।
और अब हम इसके अंदर टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर डाल देंगे, जिससे ये चिपकेगा नहीं और क्रिस्पी भी बनेंगे। ये देखें, इसको हम अच्छे से मिला लेंगे हाथों की मदद से, अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा आप इसको। इस तरह थोड़ा सारे इंग्रेडिएंट्स को हमने अच्छे से मिक्स करना है।
ये देखिए, ये हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, एक डो टाइप बन गया है ये। और अब हम इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे और इसको थोड़ा चिकना कर लेंगे, जिससे ये हाथों के अंदर चिपकेगा नहीं। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डालकर आप इसे चिकना कर लीजिएगा। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो ये देखिए, इसको हम इस तरह रोल कर लेंगे हाथों से, हल्के हल्के हम इसे रोल कर लेंगे और इसे हम चार भाग के अंदर बांट लेंगे। पहले आप इसको इस तरह रोल कर लीजिएगा, जिससे हम आसानी से इसको चार भाग में डिवाइड कर सकते हैं। ये देखिए, इसको हम इस तरह इसके हम पीसेस कर लेंगे और इसे हम साइड कर देते हैं। और एक एक हम इसका ये पेड़ा लेंगे और इसको इस तरह हाथों की मदद से रोल करेंगे। तो आपने इसे रोल करना है, बहुत इजीली ये बन जाते हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। ये देखिए, इसको हमने इस तरह रोल कर लिया है और अब हम इसके छोटे छोटे इसके पीसेस कर लेंगे इस तरह। ये देखिए, इस तरह आपने इसके पीसेस करने हैं। आपको इसे बनाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा जब आप इसे बनाएंगे और टेस्ट में तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। ये देखिए, इस तरह हम इसके ये छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने सारे रेडी कर लिए हैं और ये अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के फ्रिज में भी रख सकते हैं पंद्रह दिन के लिए और फिर आप इसे जब भी चाहें निकालें और गरम-गरम फ्राई करें इसे। तो ये देखिए, पैन के अंदर हम ये ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर हम इसे गर्म करेंगे ऑयल को। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो ये देखें, ये हम सारे जो स्नैक्स हैं वो इसके अंदर डाल देंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो लो फ्लेम पर नहीं कीजिएगा आप, मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर इसे अच्छे से फ्राई करना है। ये देखें, सारे जो ये Potato snacks हैं ये हम इसके अंदर डाल देते हैं और इसे हम बहुत अच्छी क्रिस्पी फ्राई करेंगे। ये आप देख सकते हैं, ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। ये देखिए, हल्के हल्के से हम इस तरह पैन को हिला लेंगे जिससे ये चारों तरफ से ऊपर नीचे से अच्छे से फ्राई हो जाए। ये देखिए, और इसे हम थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लेते हैं। हल्के हाथ से कीजिएगा आप इसे ऊपर नीचे। और जब ये फ्राई होंगे तो बिल्कुल क्रिस्पी फ्राई होंगे। ये देखिए, हल्का हल्का इसका कलर भी चेंज हो रहा है और ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। तो बस हमने ये झटपट बनाने हैं आपके लिए ये Potato snacks जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और जब आप इसे बनाकर खाएंगे तो आप मकेन्स खाना भूल जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, कितना अच्छा इसका कलर आता जा रहा है और ये अच्छे से फ्राई भी हो रहे हैं। आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। छोटी मोटी जब भी भूख लगे आप इसे बनाइए और खाइए। बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। आप इस Recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों।
आप इसे शाम की चाय के साथ ट्राई कर सकते हैं। ये देखें, ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा इसका कलर भी आ गया है। चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी फ्राई हुए हैं। मैं आपको दिखाऊंगी कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी ये फ्राई हुए हैं। तो दोस्तों प्लीज़ अगर आपको ये Recipe पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। ये देखिए कितने अच्छे ये फ्राई हुए हैं और अब हम इसे एक नैपकिन के ऊपर निकाल लेते हैं। ये देखिए इसे हम निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको करीब से दिखाती हूँ कि कितने अच्छे ये Potato snacks बने हैं और देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी भी बने हैं। तो आप प्लीज़ हमारी Recipe के साथ जाके ये एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। आप इसे केचप के साथ, ग्रीन चटनी के साथ सर्व करें जिससे आप खाना पसंद करते हो, और बच्चों को भी इसे ज़रूर बना कर दीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे बच्चों को भी। दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि ये Recipe आपको कैसी लगी। आपकी कमेंट्स का हम बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार Recipe के साथ। Thank you for watching.